भारत में आप इस तरह के डेटा के बारे में आधिकारिक तौर पर नहीं जानते हैं जैसे महमारी से मरने वालों की संख्या गायब कर दी गई उसी तरह से महमारी में बेरोजगार हुए लोगों की संख्या भी गायब कर दी गई है सवाल लाग करोड रुपए अपने प्रॉविडेंट फंड अपनी आखरी जमा जोखू उसमें से निकाल लेते हैं अपना घर चलाने के लिए और यहां पर 20,700 करोड रुपए जमा करा दिया जाते हैं स्विस बैंक में बकरी पर मस्जिदों में नमाज नहीं पढ़ने दी गई इसलिए करोणा फैल रहा है देश में ट्विटर को जूट का जहर फैलाने की छूट कौन दे रहा है और कौन परदे के पीछे से इस चड़िया को उड़ाने की कोशिश कर रहा है मीडिया में एंकर अपने डिबेट्स या शोज के जरिए देश में चल रहे हैं समस्याओं को जनता के सामने रखता है आज हम कुछ एंकर्स के डिबेट्स या शोज देखेंगे कि उन्होंने पिछले हफते अपने डिबेट में किन मुद्दों को तवज्ज़ दी सबसे पहले बात करते हैं एंड़ी टेवी के वरिष्ट पत्रकाल रवीश कुमार की और देखते हैं उन्होंने किन मुद्दों पर जल्चा की पहला आर्थिक तंगी के दौल से लेकर अयोध्या की जमीन का मामला दूसरा पेटरोल महेंगा प्रधान के अनुसार प्रधान कारण क्या है तीसरा नागरिकता कानून का विरोध आतंकी साज़श आखिर कैसे हो गया चौथा कहां पल्स पोलियो कहां करोना का टीका अभियान पांचवां, अठारा करोड का विवाद बड़ा या चारहसार करोड का कथद को ठाला रवीश अकसर अपनी डिबेट में जरूरी मुद्दे ही उठाते हैं इस पर अपनी डिबेट में अनुने करोना महमारी के बाद परती विरोजकारी को लेकर जिनता जाहिर की और सरकार दोरा आंकड़े जारी ना करने को लेकर भी कुछ सवाल किये नमस्कार मैं रवीश खुमार क्या सरकार ने ऐसा कोई आंकड़ा दिया है जिससे पता चलता हो कि पिछले एक साल की महमारी में कितने लोगों की नौकरी चली गई है कितने लोगों की सैलरी कम हो गई है कितने लोगों की कमाई आधी से भी कम हो गई है ऐसे लोगों के जीवन पर क्या आसर पड़ा है लोग ट्विटर से लेकर फेस्बुक पर लिख रहे हैं कि उनकी नौकरी चली गई है, घर चलाने के पैसे नहीं है इन बातों पर चिंता छोड़कर बहस हो रही है कि किसे ब्लू टिक मिल रहा है और किसे नहीं मिलना चाहिए अमेरिका का Bureau of Labor Statistics हर महिने बताता है कि कितने लोग बेरोजगार हुए हैं मई महिने में बेरोजगारी की दर में 0.3% की कमी आ गई अमेरिका में 93 लाख लोग बेरोजगार हैं इस वक्त भारत में आप इस तरह के डेटा के बारे में आधिकारिक तौर पर नहीं जानते हैं जैसे महमारी से मरने बालों की संख्या गायब कर दी गई उसी तरह से महामारी में बेरोज़गार हुए लोगों की संख्या भी गायब कर दी गई है अब बात करते हैं न्यूस 24 के वरिष्ट पत्रकार संदीब चादरी की और जानते हैं अनुने के इन मुद्दों को जनता के लिए जरूरी समझा पहला भारत कंगाल इंडिया माला माल दूसरा राम नाम की लूट क्या बोला जा रहा है जूट तीसरा पेट्रोल डीजल की बड़ती कीमतों के लिए राज्य जिम्मेदार चौथा एमेसपी था है और रहेगा मिलेगा कब महंगाई की माल से आम जनता काफी परिशान है देश में आल्थिक सुष्टे भी जा रही है इसे मुद्देपल संदीट ने डिबेट की और भाजपा निता से सरकार की तैयारी को लेकर सवाल किये तो वी शेप तो नहीं केशेप रिकवरी हो रही है क्या जफर भाई जब मैं ये सवाल पूछता हूँ गलत सवाल पूछ रहा हूँ अमीर और अमीर हो रहा है लेकिन गरीब और गरीब होता जा रहा है ये कड़वी हकीकत है क्या भारत की गरीब कल्यान कारी योजनाई जो चलाई जा रही है लोगों के खातों में पैसा लोगों को राशन देना और बहुत सारी सुविदाएं देना ये गरीबों के लिए काम करना इस समय में सरकार जो है अपने पूरे खजाने को खोल दिया है गरीबों के लिए मुझे ये समझाईए तेरा साल में सबसे ज्यादा हमारे डिपॉजेट्स स्विज बैंक में बढ़ जाते हैं और यहां पर आम आदमी साड़े तीन करोर लोगों का जो मैंने जिक्र किया अब बात करते हैं गोदी मीडिया के एंकरों की और देखते हैं उन्होंने किन मुद्दों को जरूरी समझा पहले बात करते हैं न्यूजेटीन के पत्रकार अमीश देवगन की और देखते हैं उन्होंने किन मुद्दों पर चल्चा करना जरूरी समझा पहला वोट के लिए सामपरदा एक सोहाल्द पर चोट 2022 चुनावों के लिए प्रेयोग दूसरा जुबाँ पर आजादी दिल में मनमानी तीसरा राम को बदनाम कर तंगा बढ़काने की टूल किट चौथा, सियासत में बगावत यूग, राजनीती में क्यूं चल रहा है अपनों के बीच यूद पांचवा, कॉंग्रेस में ग्रेय यूद क्या कॉंग्रेस पार्टी को है सलजरी की जरूरत? करोना के बाद देश में सबसे बड़ा मुद्दा महंगाई है इस पर डिबेट करने की बज़ाए अमीश ने अपनी डिबेट इन्दू मुसलिम से जुड़े मुद्दों पर केंदरित रखी कोई घटना एक बार हो तो इसे संयोग माना जा सकता है लेकिन एक जैसी घटना अगर बार बार हो तो संधे होता है कि कहीं ये कोई बड़ा परियोग तो नहीं है करोना का कहर तूटता है तो कहा जाता है कि ये शरियत के साथ छेर चार का बड़ा नतीजा है बकरी पर मस्जिदों में नमाज नहीं पढ़ने दी गई इसलिए करोना फैल रहा है कॉंग्रेस के एक सांसत कहते हैं कि जब मुसल्मान कॉंग्रेस के साथ थे तो बीजेपी को सिर्फ दो सीटे मिलती थी अगर मुसल्मान फिर कॉंग्रेस के साथ आ जाए तो बीजेपी दोबारा दो सीटों पर सिबट जाएगी कॉंग्रेस के नेता कहते है गाजयबाद के एक बुजर्ग के साथ दुर्वेवार होता है जो की बहुत दुखत है देश में ऐसी शर्मनाग घटनाएं नहीं होनी चाहिए लेकिन लो एन ओर्डर का महज एक इंसिडेंट को सामप्रदाइक रंग देने की चाल चली जाती है अब बात करते हैं रिपब्लिक भारत के पत्रकार एश्वर्या कपूर की और जानते हैं और हुने किन मुद्धों पर चल्चा की पहला फेक नियूस गैंक का पक्का एलाज कब दूसरा फेक नियूस फैक्टरी पर आई ताला लगाने की बारी देश में बढ़ती महंगाई पर बात करने के बजाए एश्वर्या कपूर ने अपनी डिबेट ट्विटर पर चल रहे विवाद को ले कर की इसी डिबेट में उन्होंने हिंदू-मुसलिम का जिक्र भी किया अरब जब आट से नौ महीने के अंदर उत्रप्रदेश में एलेक्शन आने वाला है तो फेक नियूस का एक अलग पैटरन है राम मंदिर से लेके हिंदू-मुसल्मान ये कौन है पूछता हूँ मैं और पूछता है भारत कि गाजियाबाद की दंगा ब्रिगेड जी हाँ गाजियाबाद की दंगा ब्रिगेड ने किसके इशारे पर पहलाई फेक नियूस और पूछता है भारत कि देश में फेक निउस की फैक्टरी में नफरत की आग ये क्यों और कौन लगाना चाहते हैं और क्या इनका उद्देश शिर्फ इलेक्शन जीतना है पूछता है भारत की ट्विटर की बेलगाम चिडिया जूटी खबरों के सहारे कब तक और किसको उडान देना चाहती है और आज पूछता है भारत में सबसे बड़ा सवाल देश में ट्विटर को जूट का जहर फैलाने की छूट कौन दे रहा है और कौन पर्दे के पीछे से पिंजरे के बाहर से इस चिडिया को उडाने की कोशिश कर रहा है पूछता है भारत आपने दोनों तरह के मीडिया को देखा कि कौन किस तरह की खबरों को जरूरी समझता है अब आगे आपको तैकलना है कि आपको जानकारी भरपूर खबरे देखने है या फिर चाटु कारिता भरपूर अम आगे भी आप तक मेडियो और देशे जोड़ी खबरें पहुंचाते रहेंगे Punjab Radio Report